Jeevan Sansar को सब्सक्राइब कीजिए, पास में बने बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए। नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे चैनल जीवन संसार में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे थायराइड के बारे में कि थायराइड होता क्या है और इसको अगर आपको प्रॉब्लम है तो उसको कंट्रोल करने के लिए या फिर अपनी बॉडी को बैलेंस हेल्प करने के लिए आप क्या कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो थायराइड आप जानते हैं कि हमारे गले की ग्रंथि होती है जो कि थायरॉक्सिन हार्मोन बनाती है और जब इस हार्मोन का संतुलन बिगड़ जाता है तो ये एक बीमारी का रूप में बदल जाता है। ये हार्मोन्स जब कम हो जाता है आपके शरीर में तो आपका शरीर का मेटाबॉलिज्म भी काफ़ी तेज़ होने लगता है और इसके से आपके शरीर बहुत ज़्यादा जल्दी ऊर्जा ख़त्म करता है। और जब ये हार्मोन्स का लेवल आपके शरीर में बढ़ जाता है तो आपका मेटाबॉलिज्म रेट काफ़ी धीरे होने लगता है और जिससे आपके शरीर की ऊर्जा रहती है वो काफ़ी कम हो जाती है या फिर आपको सुस्ती, थकान की प्रॉब्लम रहती है। यह रोग आपने देखा होगा ज़्यादातर महिलाओं में होता है और अगर आपको थायराइड की प्रॉब्लम आती है तो कई प्रकार की दूसरी समस्या आ सकती है, चाहे वो कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम हो, हड्डी से रिलेटेड दिल की प्रॉब्लम हो, मांसपेशियों की प्रॉब्लम हो। बच्चों में अगर ये प्रॉब्लम आ जाती है तो ये उनकी ग्रोथ पे काफ़ी असर डालती है। थायराइड नॉर्मली दोस्तों दो प्रकार का होता है और थायराइड में आपने देखा होगा जो हाइपर थायराइड होता है उसमें व्यक्ति का वजन कम होने लगता है, हार्ट बीट तेज होने लगती है, पसीना ज़्यादा आता है, हाथ पैरों में कंपन रहती है। और अगर थायराइड हाइपोथायराइड की प्रॉब्लम रहती है तो उसमें वजन बढ़ता है, कब्ज रहता है, भूख कम लगती है, स्किन रूखी रहती है, ठंड ज़्यादा लगती है, आवाज़ में भारीपन रहता है, साथ में आँखों या चेहरे पर सूजन रहती है और सिर, गर्दन या जोड़ों का दर्द होता है। दोस्तों, अगर आपको इस तरीके के सिम्टम्स है तो प्लीज़ आप अपने टेस्ट करवाइए। इसके कुछ टेस्ट होते हैं जैसे T three, T four, T S test करवाइए ताकि आपको थायराइड लेवल आपके शरीर का पता रहे और आपके अगर किसी तरीके की प्रॉब्लम है तो आपके डॉक्टर से सलाह लीजिए। दोस्तों, बात करते हैं कि थायराइड होने के मेन रीज़न, तो इसके मेन रीज़नों में से है कि अगर आप किसी तरीके की दवा लेते हैं तो इसके साइड इफेक्ट के रूप में ये प्रॉब्लम आ सकती है। साथ में फीमेल्स में कई बार ये प्रेगनेंसी के वक्त आ सकती है, हार्मोन के इम्बैलेंस होने की वजह से, अधिक तनाव की लाइफ लाइफ में आप जीते हैं तो भी ये प्रॉब्लम आ सकती है थायराइड की प्रॉब्लम। अगर साथ में अगर आप बहुत ज़्यादा आपकी फैमिली में हिस्ट्री थायराइड होने की तब भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि अगर आपको थायराइड की प्रॉब्लम है तो आप किन चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं, किस तरीके से इसको एक कंट्रोल करने में अपनी लाइफस्टाइल में आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, बात करते हैं इस नुस्खे के बारे में जिसका सेवन आप रेगुलरली करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा देगा। दोस्तों, बात करते हैं इस नुस्खे के बारे में कि इस नुस्खे के लिए आपको क्या क्या चाहिए, किस तरीके से यूज़ करना है। दोस्तों, सबसे पहले तो आप एक गिलास पानी ले लीजिए, हो सके तो आप गुनगुना पानी लीजिए इस तरीके से। उसके साथ में दोस्तों आपको चाहिए फ्रेश चटनी, आप हरे धनिए की चटनी ले लीजिए। हरा धनिया जो रहता है वो हमारी जो थायराइड हार्मोन है उसको कंट्रोल करने के लिए काफ़ी इफेक्टिव है। तो आप हरे धनिया लीजिए, हो सके तो आप ऐसा धनिया को लीजिए जो कि सुगंध काफ़ी अच्छी हो उसकी। और फ्रेश धनिया की आप जब भी उपाय करें तो फ्रेश धनिया की चटनी बनाइए और इस तरीके से आप जो आपकी चटनी है उसको लीजिए और साथ में आप एक चम्मच चटनी को इस तरीके से पानी में आप मिला लीजिए अच्छे से।
और साथ में दोस्तों आप तुलसा जी का अर्क आपको बाज़ार में आसानी से मिल जाएगा, आप वो लीजिए, वो काफ़ी इफेक्टिव रहता है थायराइड के लिए। और अगर आपको वो नहीं मिलता तो आप कुछ पत्ते तुलसा जी के ले लीजिए, 10 से 20 पत्ते, और उसका रस निकाल लीजिए और उस रस को भी इसमें डाल दीजिए। तो मैं ये अर्क डाल रहा हूँ, कुछ बूंदे इस अर्क की डाल दी मैंने, और आप इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अब दोस्तों आप नियमित रूप से इसको आप डेली सेवन कीजिए तो आप देखेंगे कि ये आपके जो थायराइड हार्मोन्स है उसको कंट्रोल करने में काफ़ी हेल्प करेगा। आपके कुछ ही दिनों में थायराइड के उसमें आपको काफ़ी अंतर दिखेगा। और अगर आप ये नहीं कर सकते दोस्तों तो आप चाहें तो आप अगर यूज़ कर सकते हैं तो आप चटनी बनाइए हरे धनिए की, उसमें शक्कर वक्कर ना डालिए और साथ में आप थोड़े से तुलसा जी का रस या ये डाल के आप भोजन के साथ भी यूज़ कर सकते हैं बिना पानी में मिलाए। उसके साथ में आप ट्राई कीजिए कि अगर आपको हरे धनिए की फ्रेश चटनी नहीं है, अगर आपके पास में उस दिन या किसी प्रॉब्लम के से जो धनिया आता है सूखा धनिया, आप उसके भी एक चम्मच पाउडर को मिला के इसमें ले सकते हैं गर्म पानी में, और साथ में आप तुलसा जी के कुछ रस मिला लीजिए। तो दोस्तों आप देखेंगे कि आपको काफ़ी हेल्प करेगा ये आपके थायराइड को कंट्रोल करने में। दोस्तों प्लीज़ बताइए हमें कि आपको ये नुस्खा कैसा लगा। इस तरीके की दूसरी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और कोई आपके कमेंट या क्वेश्चन तो हमसे पूछिए। धन्यवाद दोस्तों।